Hello everyone and welcome to my channel. So आज की इस वीडियो में मैं थ्री सबसे ज़्यादा इजी और ब्यूटीफुल home decor बनाऊंगी, वो भी घर पे पड़े हुए वेस्ट बॉक्सेस एंड बॉटल का यूज़ करके। सो, वीडियो को एंड तक ज़रूर देखना। तो चलिए बनाते हैं फर्स्ट home decor. तो सबसे पहले मैंने फेविक्रिल मोल्डेड क्ले लिया एंड मैंने उसी का यूज़ करके छोटे छोटे और प्यारे प्यारे रोजेस बना लिए, जैसा कि आप वीडियो में देख सकते हो। इसके बाद मैंने इन रोजेस को पिंक कलर के एक्रेलिक पेंट से पेंट कर दिया एंड इन पे एक्स्ट्रा हाइलाइट्स के लिए इनके ऊपर गोल्डन कलर के एक्रेलिक पेंट को अप्लाई कर दिया। इसके बाद मेरे पास पॉन्ड्स का एक पुराना सा बॉक्स था, तो सबसे पहले मैंने इसे क्लीन कर लिया एंड इसके बाद मैं इसके ऊपर वाइट कलर का एक्रेलिक पेंट अप्लाई करूंगी ताकि बेस अच्छे से क्रिएट हो जाए। इसके बाद मैं इसे क्योंकि ब्राइट कलर के थीम में पेंट करना चाहती थी, इसलिए मैं इसे white, yellow, orange and pink colour के एक्रेलिक पेंट से पेंट कर दूंगी एंड मैं इसे अच्छे से ब्लेंड कर दूंगी, आपस में मर्ज कर दूंगी। इसके बाद इस बॉक्स के ढक्कन के ऊपर मैंने जितने भी रोजेस बनाए थे उन्हें मैं फेविकॉल का यूज़ करके इनके ऊपर अच्छे से चिपका दूंगी और ये जब तक ये ड्राई होगा तब तक मैं इस बॉक्स की बॉडी को भी पिंक कलर के एक्रेलिक पेंट से पेंट कर दूंगी।
मैं
एंड ये home decor इतना ज़्यादा ईजी और बेसिक है कि कोई भी इसे बना सकता है। एंड पेंट अच्छे से ड्राई हो जाने के बाद मैं इसके ऊपर वार्निश अप्लाई करूंगी। वार्निश मैं यहाँ इसलिए अप्लाई कर रही हूँ ताकि इसकी पेंट इसके ऊपर से कभी निकले ना और इसके ऊपर एक शाइनी लुक भी आ जाए। आप चाहो तो वार्निश नहीं भी अप्लाई कर सकते हो। एंड आफ्टर दिस प्रोसेस हमारी फर्स्ट home decor बन के हो चुकी है रेडी। आप चाहो तो इसे एज अ गिफ्ट बॉक्स भी यूज़ कर सकते हो या फिर इसे एज अ home decor भी यूज़ कर सकते हो। मुझे तो ये काफ़ी प्रिटी लग रही है, आपको कैसी लग रही है कमेंट करके ज़रूर बताना। तो चलिए बनाते हैं अब अपना सेकंड home decor. तो इसके लिए भी मैंने फेविक्राइल मोल्डेड क्ले लिया एंड मैंने इन क्ले को छोटे छोटे बॉल्स में कन्वर्ट कर दिया। इसके बाद मेरे पास एक और छोटी सी बॉक्स थी, तो मैंने इसके ऊपर अच्छे से फेविकॉल अप्लाई कर दिया एंड इसके बाद मैंने जितने भी क्ले के बॉल्स बनाए थे इन्हें इसके ऊपर अच्छे से चिपका दिया एंड पेन से बेसिक डिज़ाइंस इनके ऊपर बना दी, जैसा कि आप वीडियो में देख सकते हो। और ये डिज़ाइंस इतनी ज़्यादा बेसिक है कि कोई भी इसे बना सकता है। इसके बाद मैं इसे डायरेक्ट ब्लैक कलर के एक्रेलिक पेंट से अच्छे से पेंट कर दूंगी। एंड पेंटिंग का प्रोसेस कंप्लीट हो जाने के बाद मैं इसके डिज़ाइंस के ऊपर एक्स्ट्रा हाइलाइट्स ऐड करने के लिए गोल्डन कलर की एक्रेलिक पेंट को भी अप्लाई करूंगी। अब क्योंकि इस बॉक्स का ढक्कन थोड़ा सिंपल लग रहा था और मेरे पास क्ले की छोटी छोटी बॉल्स भी बची हुई थी, तो मैंने सोचा कि मैं इस बॉक्स के ढक्कन के ऊपर उन बॉल्स से कुछ डिज़ाइन बना दूं। फिर क्या था, मैंने फेविकॉल का यूज़ किया एंड इस बॉक्स के ढक्कन के ऊपर भी छोटी छोटी बॉल्स को अच्छे से चिपका दिया।
इसके बाद मैंने इन्हें भी ब्लैक कलर के एक्रेलिक पेंट से अच्छे से पेंट कर दिया एंड इनके ऊपर भी एक्स्ट्रा हाइलाइट्स के लिए गोल्डन पेंट अप्लाई किया। अब क्योंकि मुझे इसे थोड़ा और डिफरेंट लुक देना था, इसलिए मैंने गोल्डन के ऊपर सिल्वर कलर के एक्रेलिक पेंट का भी हल्का हल्का टच दिया है। एंड पेंट के ड्राई हो जाने के बाद मैं इस बॉक्स के ऊपर भी वार्निश अच्छे से अप्लाई कर दूंगी। और हाँ, वार्निश ऑप्शनल है, आप चाहो तो नहीं भी अप्लाई कर सकते हो। मेरे पास ग्लॉसी और मैटे दोनों ही वार्निश थे, लेकिन मुझे क्योंकि ग्लॉसी बहुत ज़्यादा अच्छा लगता है इसलिए मैंने यहाँ पे ग्लॉसी वार्निश का यूज़ किया है एंड इसी की वजह से इस बॉक्स के ऊपर थोड़ा सा और शाइनी लुक भी ऐड हो गया। इसके बाद मेरे पास अलग अलग डिज़ाइंस के प्यारे प्यारे मिरर्स थे, तो मैंने उन मिरर्स को फेविकॉल का यूज़ करके इस बॉक्स के ढक्कन के ऊपर अच्छे से चिपका दिया। और मैंने यहाँ पे मिरर का यूज़ करके इस बॉक्स के ढक्कन के ऊपर एक प्रिटी सा फ्लावर भी बनाया, जैसा कि आप वीडियो में देख सकते हो। वैसे ये वाला home decor मुझे लगा नहीं था कि ये थोड़ा अच्छा बनेगा, बट ये मेरे एक्सपेक्टेशन से थोड़ा ज़्यादा ही अच्छा बन गया। अब क्योंकि मैंने इसके पहले जो home decor बनाया था उसे मैंने लाइट थीम में बनाया था, इसलिए मैंने सोचा कि मैं जो दूसरा home decor बनाऊंगी उसे मैं डार्क थीम में बनाऊंगी एंड इसलिए मैंने इस home decor को डार्क थीम में बनाया है। एंड लिटरली ये मेरे एक्सपेक्टेशन से सचमुच थोड़ा ज़्यादा ही अच्छा बन गया है। एंड ये रहा इसका final आउटकम। तो चलिए बढ़ते हैं अब तीसरे home decor की तरफ। और ये वाला home decor थोड़ा सा यूनिक होने वाला है और मैंने यहाँ पे एक मिनी सा फ्लावर पॉट बनाया है। तो मैंने इसके लिए भी क्ले का यूज़ करके क्ले से मैंने छोटे छोटे और प्यारे प्यारे रोज़ेस बना लिए और छोटे छोटे प्यारे प्यारे लीव्स भी बना लिए। और क्योंकि मुझे यहाँ पे flower pot dark and light theme में चाहिए था, इसलिए मैंने यहाँ पे फ्लावर को डार्क कलर के ब्लू पेंट से पेंट किया है एंड इसके ऊपर एक्स्ट्रा हाइलाइट्स के लिए मैंने गोल्डन पेंट अप्लाई कर दिया एंड लीव्स को मैंने ग्रीन कलर से पेंट किया एंड लीव्स पे भी एक्स्ट्रा हाइलाइट्स के लिए मैंने गोल्डन पेंट अप्लाई किया है। एंड यहाँ पे मैंने फ्लावर पॉट बनाने के लिए हाजमोले की छोटी सी बॉटल का यूज़ किया है। एंड ये वाली home decor यूनिक इसलिए है क्योंकि मुझे यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा मन था कि मैं फ्लावर पॉट को रेड कलर से पेंट करूँ, लेकिन रेड कलर ख़त्म हो चुकी थी, इसलिए मैंने थोड़ा सा दिमाग लगा और मेरे पास एक रेड कलर की टूथपेस्ट थी, तो मैंने क्या किया कि मैंने थोड़ा सा टूथपेस्ट लिया और इस बॉटल के अंदर अच्छे से स्प्रेड कर दिया। एंड मैंने इस फ्लावर पॉट को इस तरीके से बनाया है कि मैं कभी चाहूँ तो मैं इस बॉटल के अंदर से टूथपेस्ट को हटा के इसके अंदर कोई भी कलर अप्लाई कर सकूँ। अब क्योंकि मुझे इसे फ्लावर पॉट बनाना है इसलिए इसके ऊपर फ्लावर तो चिपकाना ही पड़ेगा। तो सबसे पहले मैंने क्ले लिया और क्ले को इस बॉटल के ढक्कन के ऊपर अच्छे से चिपका दिया एंड क्ले के ड्राई हो जाने के पहले ही मैं इसके ऊपर फेविकॉल अप्लाई कर दूंगी। एंड फटाफट मैंने जितने भी रोजेस बनाए थे मैं इसके ऊपर इसे अच्छे से चिपका दूंगी। अब मैंने यहाँ पे क्ले इसलिए अप्लाई किया था क्योंकि डायरेक्ट रोज़ अप्लाई करने में मुझे काफ़ी ज़्यादा प्रॉब्लम हो रही थी, क्योंकि मैं इसे फेविकॉल से चिपका रही थी। आप चाहो तो इसे ग्लूगन से भी चिपका सकते हो। अगर आप इसे ग्लूगन का यूज़ करके चिपकाओगे तो वो एक ही बार में और अच्छे से चिपक जाएगी और आपको इसके ऊपर क्ले भी अप्लाई नहीं करना होगा।
एंड बातों ही बातों में हमारी मिनी सी फ्लावर पॉट बन के हो चुकी है रेडी, जो कि काफ़ी ज़्यादा प्रिटी लग रही है। तो आपको तीनों में से कौन सा home decor सबसे ज़्यादा अच्छा लगा कमेंट करके ज़रूर बताना। और अगर आपको ये वीडियो थोड़ी सी भी अच्छी लगी हो तो इस वीडियो को लाइक ज़रूर कर देना। और ऐसे ही creative art and craft videos के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब कर लेना।
और ये
हमारी तीनों ही home decor का final आउटकम, जो कि देखने में काफ़ी ज़्यादा प्रिटी लग रहा है एंड इसे बनाना है बहुत ही आसान। के लिए बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।
तो आज।
Thanks for watching.